नाश के दुख से कभी दबता नहीं निर्माण का सुख, प्रलय की निस्तब्धता से सृष्टि का नवगान फिर फिर, नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आवाहन फिर फिर। नमस्कार साथियों, मैं हूं SUNEEL SHROTI और एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका हमारे इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। और आज के मौके पर खासकर तब जब mppsc ने mppsc prelims 2022 की फाइनल आंसर शीट जारी कर दी है, तब मैं ये कहना चाहता हूं और उन अभ्यर्थियों से कहना चाहता हूं जिनके नंबर कम हो गए हैं, जो हतोत्साहित हैं, जो तैयारी छोड़ने का विचार कर रहे होंगे, उनसे कहना चाहता हूं कि आपको यदि कुछ पल की असफलता या कुछ पल का विनाश यदि नजर आ रहा हो तो ज्यादा दुखी मत होइए। आपने इस तैयारी के दौरान जो कुछ भी अर्जित किया है, जो कुछ भी प्राप्त किया है, जो कुछ भी अचीव किया है, उसके सुख से बढ़कर यह दुख नहीं है। ये वाला दुख इतना खतरनाक नहीं हो सकता कि उस सुख को दबा दे, क्योंकि इस प्रक्रिया में आपने बहुत कुछ सीखा और अभी कुछ समय पहले ही mppsc का फाइनल रिजल्ट आया है। आप उन अभ्यर्थियों को देखें, उनके इंटरव्यूज देखें तो आप पाएंगे कि उसमें से अधिकांश वे हैं जो कई वर्षों से लगे हुए थे। इस दौरान उन्होंने भी कई असफलताओं को देखा है, कई बार ऐसा देखा है कि उनका प्री भी नहीं निकला, तो भी वो लगे रहे। केवल निरंतरता थी कि आज वो सिलेक्टेड है। तो आपको बस केवल निरंतरता को कायम रखना है, हतोत्साहित नहीं होना है और हर पल यह ध्यान रखना है कि हम यदि हर बार पिछली बार से बेहतर हैं तो हम सही जा रहे हैं। That's it. सफलता कभी ना कभी मिल ही जाएगी, थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा। और एक बात और कहना चाहता हूं कि यदि पेपर नहीं भी निकला तो हतोत्साहित क्यों होना है। इस मोमेंट को एक मौके के तौर पर लीजिए। किस चीज का मौका? mains को प्रिपेयर करने का मौका, mains को स्ट्रांग करने का मौका। इस बचे हुए टाइम में, इस मिले हुए टाइम में mains इतना मजबूत कर लो, हर उस चीज को फॉलो करो जो सिलेक्शन के लिए करीब आपको ले जाए, और mains को इतना मजबूत कर लो कि जब भी आपका प्री निकले आपका mains इंटरव्यू सब एक बार में निकलना चाहिए। इस तरह से लीजिए इस असफलता को, किसी भी तरह से हतोत्साहित नहीं होना है, क्योंकि चिड़िया भी जब एक घोंसला बनाती है ना साथियों, तो उसे पता होता है कि घोंसला नष्ट हो जाएगा, अभी तूफान आएगा, तो फिर भी घोंसला बनाती है। क्यों? क्योंकि नाश के दुख से कभी दबता नहीं निर्माण का सुख। वो बनाने में जो उसे सुख मिल रहा है, वो सुख उसे निरंतरता दे रहा है। इसलिए तो नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आवाहन फिर फिर। खैर, वापस आते हैं हमारी श्रृंखला पे। आप सभी जानते हैं थ्री मार्कर की हमारी श्रृंखला चल रही है, जिसमें हम पेपर वन टू थ्री की सभी यूनिट के सभी टॉपिक के three marker with model answer आपके लिए लेके आने वाले हैं, और पेपर फोर के सभी two marker with model answer. तो अभी आप सभी जानते हैं कि ये हमारा नौवां लेक्चर है। पिछले आठ लेक्चर में हमने एंशिएंट हिस्ट्री पूरा कंप्लीट कर दिया और इस नौवें लेक्चर में हम प्रवेश कर रहे हैं मेडिवल हिस्ट्री में, मतलब पेपर वन पार्ट ए की यूनिट टू। मेडिवल हिस्ट्री की शुरुआत कर रहे हैं। आज का टॉपिक है राजपूत काल। राजपूत काल से संबंधित सारे जरूरी थ्री मार्कर, और अकेला राजपूत काल नहीं, विदेशी आक्रमण, अरबी आक्रमण, तुर्की आक्रमण, ये भी शामिल है इसमें, मतलब दिल्ली सल्तनत के पहले तक। मेडिवल हिस्ट्री की शुरुआत से दिल्ली सल्तनत के पहले तक मैं कुल बहत्तर थ्री मार्कर में आपके लिए लेके आया हूं। हर डायमेंशन को कवर किया है विद मॉडल आंसर, और इस क्वेश्चन आंसर के क्रम में मैं बिल्कुल संक्षेप में आपको थोड़ी सी कहानी बताया करूंगा ताकि आपका क्विक रिवीजन हो जाए। मैं डिटेल में पढ़ा नहीं सकता साथियों, क्योंकि हमारा हमारा पर्पस कुछ और है। पर्पस है थ्री मार्कर आपके सामने रखना, पढ़ाना अभी पर्पस नहीं है। तो हम संक्षेप में बताएंगे ताकि आपका रिकॉल हो जाए, जैसा कि आप जानते हैं, और जल्दी से जल्दी लिमिटेड टाइम में छोटे से वीडियो में बहत्तर थ्री मार्कर कवर करेंगे। शुरुआत करते हैं।
पहला थ्री मार्कर है त्रिपक्षीय संघर्ष। आप सभी जानते हैं कन्नौज क्षेत्र की अपनी महत्ता थी। कन्नौज क्षेत्र पर अधिकार प्राप्त करने के लिए तीन राजवंशों में टकराव हो रहा था, गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट। इनके बाद पूरी लड़ाई हुई, कई चरणों में, कुल छह चरण हुए थे और परिणाम में हुआ कि गुर्जर प्रतिहार जीत गए। फाइनली कन्नौज पर गुर्जर प्रतिहारों का कब्जा हो गया था, स्वामित्व हो गया था। यह पूरी कहानी है त्रिपक्षीय त्रिगुट संघर्ष की। कैसे लिखेंगे थ्री मार्कर में देखिएगा। पहला पॉइंट है परिचय। परिचय में हमने लिखा है कि परिचय में लिखा है कि आठवीं शताब्दी में कन्नौज पर अधिकार हेतु तीन बड़ी शक्तियों के मध्य संघर्ष, ये पहला पॉइंट। दूसरा, शुरू, शुरुआत किसने करी? गुर्जर प्रतिहार शासक वत्सराज, राजपूत शासक ध्रुव और पाल शासक धर्मपाल, तीन वंश के अलग अलग राजा, इनने लड़ाई शुरू करी। पर अंतिम विजय किसकी हुई? गुर्जर प्रतिहार। और श्रेय किसको दिया जाता है? मिहिर भोज प्रथम। ये पूरा मॉडल आंसर हो गया थ्री मार्कर के हिसाब से। ये भी बता दिया क्या है, परिचय दे दिया। दूसरा बताया कौन कौन लड़ रहा था, तीसरा बताया अंतिम विजय किसकी हुई। कंप्लीट नंबर मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगला देखते हैं राजपूतों की उत्पत्ति से संबंधित मत, मतलब राजपूत की उत्पत्ति कैसे हुई, इसको लेकर सभी लोगों का अपना अपना कहना है। मत क्या है इसके बारे में प्रचलित? तो साथियों तीन मत हैं। एक है कर्नल टाड का, उन्होंने कहा कि राजपूत की उत्पत्ति शकों से हुई है। शक आप सभी जानते हैं, शक, पहलव, कुषाण, ये सब पढ़ाया था एंशिएंट हिस्ट्री में। दूसरा आर डी भंडारकर, इनका कहना है कि इनकी उत्पत्ति हूणों से हुई है। हूण वही जो गुप्त काल के अंत में आए थे भारत में, कुमार गुप्त के काल में, और स्कंद गुप्त ने उनका सामना किया था। और स्मिथ महोदय का कहना है कि शक, कुषाण और हूण तीनों का जब भारतीयकरण हो गया, मतलब वो तीनों ही जब भारतीय रंग में रंग गए, यहां के कल्चर में रंग गए, उसके बाद राजपूतों की संस्कृति का उदय हुआ। तीनों के मत संक्षेप में एक एक लाइन में लिख दिए, कट टू कट पूरे नंबर मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं साथियों, राजपूतों की उत्पत्ति संबंधित एकमात्र साहित्यिक स्रोत, सीधा आंसर है तो हम बताएंगे कि राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में एकमात्र साहित्यिक स्रोत है चंद बरदाई का पृथ्वीराज रासो, जिसमें बताया गया है कि महर्षि वशिष्ठ ने आबू पर्वत के पास एक यज्ञ किया, उस यज्ञ में से चार लोग निकले, गुर्जर प्रतिहार, चालुक्य, चौहान और परमार, और ये चारों ही शाखा हैं राजपूतों की। देखिएगा क्या लिखा है, एकमात्र साहित्यिक स्रोत चंद बरदाई का पृथ्वीराज रासो है, मतलब जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर दे दिया, कॉमा। इसके अनुसार आबू पर्वत पर महर्षि वशिष्ठ ने एक यज्ञ कराया जिसमें चार राजपूत वंशों का उदय हुआ, गुर्जर प्रतिहार, चालुक्य, चौहान और परमार। That's it. आप देखिए कितने संक्षेप में मैंने सब कुछ बता दिया, जो उसने पूछा वो भी बता दिया कि चंद बरदाई का पृथ्वीराज रासो। अब उस पृथ्वीराज रासो में क्या है हमने ये भी संक्षेप में बता दिया। आगे बढ़ते हैं साथियों, और देखिए हम हर तरह का मॉडल आंसर प्रेजेंट कर रहे हैं। नॉर्मल थ्योरी में जो बात लिख सकते हैं हम वो भी लिख रहे हैं, पॉइंट्स में जो लिख सकते हैं वो भी लिख रहे हैं, और पॉइंट विद हेडिंग में जो लिख सकते हैं वो भी लिख रहे हैं। पैटर्न बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है। आपने यदि मेरे शुरू के आठ लेक्चर देखे तो मैं उसमें बता चुका हूं।
पॉइंट विद हेडिंग में लिखने का फायदा यह होता है कि यदि आप हेडिंग दे देते हैं और फिर थ्योरी लिखते हैं तो अनावश्यक सेंटेंस फॉर्मेशन से आप बच जाते हैं। कट टू कट में कम शब्दों में आपका काम पूरा हो जाता है। देखेंगे आप कई आंसर इस तरह के। वत्सराज, अब मैं आपको बता चुका हूं कि जब भी किसी राजा या किसी व्यक्ति पे क्वेश्चन बनता है तो सीधे पहले तो आपको बताना है कि ये किस वंश का था, इसकी राजधानी क्या थी, इसकी उपाधियां क्या थी और इसने क्या काम करे। ये चार पांच बिंदु होते हैं किसी भी राजा के संबंध में, उनसे संबंधित जो जो भी याद है सब लिख दिया करो। वत्सराज में पहला वंश साथियों गुर्जर प्रतिहार का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसी के काल में त्रिगुट संघर्ष शुरू हुआ था। त्रिगुट संघर्ष शुरू हुआ था। देखिए कन्नौज राज्य क्षेत्र के लिए त्रिगुट संघर्ष इन्हीं ने आरंभ किया था। चूंकि ये लड़ाई लड़ रहे थे अपने एम्पायर के एक्सपांशन के लिए, यही कारण है कि इन्हें वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन मिहिर भोज प्रथम। साथियों ये भी गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक थे और इनका इंपॉर्टेंस ये है कि इन्होंने ही कन्नौज पर विजय प्राप्त की थी अंतिम रूप से। देखिए क्या लिखा है, परिचय में वंश गुर्जर प्रतिहार, इनकी उपाधि है आदि वराह और प्रभास। ये दोनों बातें मैंने कॉमा कॉमा करके परिचय में लिख दी। अनुयायी थे वैष्णव धर्म के और कार्य इन्होंने क्या किया, त्रिगुट संघर्ष समाप्त कर कन्नौज पर अंतिम विजय प्राप्त करी। मैं क्या बोलता हूं, किसी भी राजा में क्या क्या लिखना है, वंश, उसकी उपाधियां, उसकी राजधानी, उसने क्या काम करे। देखिए वही लिख रहा हूं मैं, क्या बात है, क्लियर है। और एक बात और मैं क्या बोलता हूं, पॉइंट्स विद हेडिंग देंगे, जैसे ये हमने दिया पॉइंट्स विद हेडिंग, परिचय या कार्य, तो आपको अनावश्यक थ्योरी नहीं लिखना, कट टू कट बात लिख देते हो। इधर देखिए अनुयायी तो डैश करके वैष्णव धर्म, दैट्स इट. हेडिंग देने से आप सेंटेंस फॉर्मेशन से बच जाते हो। दूसरी बात मैं क्या बोलता हूं, यदि लाइन आपकी बड़ी है और एक पॉइंट आधी लाइन में ही कंप्लीट हो गया तो कॉमा करके या पूर्ण विराम करके दूसरा पॉइंट वहीं लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक लाइन में दो पॉइंट आ सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि थ्री मार्कर में हमारा पर्पस है ज्यादा से ज्यादा फैक्ट उसको देना, नीट एंड क्लीन तरीके से, अनावश्यक थ्योरी नहीं लिखना है और हमें जो शीर्षक है उससे बंधे रहना, या हम की बात नहीं करना। आगे देखते हैं, राजशेखर साथियों विद्वान आदमी था जो कि गुर्जर प्रतिहारों के भी दरबार में था। इसके अलावा कलचुरियों ने भी इसे संरक्षण दिया था। इसने कई रचनाएं लिखी, कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, बाल रामायण, ये सब इनकी हैं। तो देखिए इसे कैसे लिखेंगे, संरक्षण एक तो गुर्जर प्रतिहार ने दिया, उसमें भी महेंद्र महेंद्रपाल प्रथम और महिपाल ने दिया, वह कलचुरी, दो राजवंशों ने संरक्षण दिया। रचना इनकी कौन कौन सी है, कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा और बाल रामायण, दैट्स इट, सब बता दिया किसके दरबार में थे और जिस वंश के दरबार में थे तो उस समय राजा कौन था यह भी बता दिया। इसके अलावा यह भी बता दिया कि इनकी रचनाएं कौन कौन सी थी, कंप्लीट हो गया। आगे देखते हैं गहड़वाल वंश। साथियों किसी वंश के बारे में आता है तो क्या लिखना होता है, हजार बार बता चुका हूं, सीधे लिखिएगा इनका क्षेत्र कहां था, इनकी राजधानी क्या थी, इनका संस्थापक कौन था, इनका प्रमुख राजा कौन था, यही सब बताना होता है। तो देखिए यहां पर मूल क्षेत्र विंध्याचल पहाड़ी कौमा राजधानी कन्नौज, संस्थापक चंद्रदेव गहड़वाल और अंतिम शासक जयचंद। साथियों वही जयचंद जिसने पृथ्वीराज चौहान से संघर्ष करने के लिए मोहम्मद गोरी को आमंत्रित किया था, वही जयचंद जिसको मोहम्मद गोरी ने चंदावर के युद्ध में हरा के इस वंश का सर्वनाश कर दिया था। साथियों देखिए मैंने क्या किया, पॉइंट्स विद हेडिंग, यदि हम हेडिंग दे देते हैं तो डैश करके बस देखो एक शब्द लिखना पड़ा, विंध्याचल पहाड़ी, राजधानी डैश करके कन्नौज, दैट्स इट. संस्थापक डैश करके चंद्रदेव गहड़वाल। सेंटेंस बनाना पड़ा क्या, पूरी थ्योरी लिखनी पड़ी क्या? नहीं। और देखो कितने फैक्ट दे दिए, एक दो तीन चार, चार फैक्ट दे दिए, तीन लाइन में पूरे तीन नंबर मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। जयचंद, अभी बताया मैंने, कोई व्यक्ति आ जाए तो क्या लिखोगे, पहले बताओगे उसका वंश गहड़वाल। रचना है इसकी हमीर महाकाव्य। विशेष क्या है, यह पहला शासक था साथियों जिसने राजसूय यज्ञ कराए थे अपने विजय के उपलक्ष्य में। दूसरा युद्ध, इसने चंदावर का युद्ध लड़ा था मोहम्मद गोरी से और ये पराजित हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में। अब देखिए जो बात मैं आपको सिखाता हूं हिस्ट्री में कि यदि आपको किसी घटना से संबंधित तिथि और ईयर पता है तो बिना सेंटेंस फॉर्म करे ब्रैकेट में उसे मेंशन कर दो। यदि आप डेट मेंशन कर देते हो खासकर हिस्ट्री में और वो सही निकल जाती है तो अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। चंदावर युद्ध में यह हारा था मोहम्मद गोरी से, ये मैंने आपको बोला, पर देखो ब्रैकेट में मैंने ग्यारह सौ चौरानवे मेंशन कर दिया। आगे बढ़ते हैं। तराइन का प्रथम युद्ध आप सभी जानते हैं कि जयचंद पृथ्वीराज चौहान से नाराज थे क्योंकि उनका उनकी बेटी के साथ अफेयर चल रहा था, प्रेम प्रसंग चल रहा था। तराइन का प्रथम युद्ध कैसे हुआ? जयचंद ने पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ मोहम्मद गोरी को आमंत्रित किया। गौरी और चौहान के बीच युद्ध हुआ। तराइन का प्रथम युद्ध आप सभी जानते हैं ग्यारह सौ इक्यानवे। पृथ्वीराज चौहान जीत जाते हैं, गौरी हार जाता है, पर पृथ्वीराज चौहान का दिल पिघल जाता है, वो गौरी को माफ कर देते हैं, छोड़ देते हैं। गौरी पलट के फिर आता है, दूसरी बार युद्ध लड़ता है, इस बार गौरी जीत जाता है। ये सब हम पढ़ते हैं। क्या है देखिए, पहला वर्ष ग्यारह सौ इक्यानवे, गुट गुट लिख लो या पक्ष विपक्ष लिख लो, कौन कौन थे? पृथ्वीराज चौहान व मोहम्मद गोरी। परिणाम क्या हुआ? पृथ्वीराज विजित हुए और पराजित गोरी को प्राणदान दिए। देखिए कितने संक्षेप में मैंने सारी बातें बता दी। इस तरह से हेडिंग देने से यह फायदा होता है साथियों। आगे बढ़ते हैं। अगला तराइन का द्वितीय युद्ध, सेम वर्ष ग्यारह सौ बयानवे, गुट पृथ्वीराज चौहान और गौरी, और इस बार परिणाम क्या हुआ? चौहान जी पराजित हो गए। आगे बढ़ते हैं। तो आप युद्ध के संदर्भ में इस तरह से पॉइंट्स विद हेडिंग कर देंगे, इस तरह के टाइटल डाल देंगे तो काम हो जाएगा। चंदावर का युद्ध वर्ष ग्यारह सौ चौरानवे। अब जो गौरी जिसे जयचंद ने ही आमंत्रित किया था, वो गौरी पृथ्वीराज चौहान को हराने के बाद खुद जयचंद से लड़ने लगा और जयचंद को उसने पराजित किया और जयचंद के गहड़वाल वंश का अंत कर दिया। देखिए ग्यारह सौ चौरानवे, गुट गौरी और जयचंद, परिणाम क्या हुआ? जयचंद की पराजय हुई और गहड़वाल वंश का अंत हो गया। इसलिए तो बोलते हैं युद्धों में हारे नहीं, डरते हैं छल चंदों से, हर बार पराजय पाई है अपने घर के जयचंदों से। अपने घर के जयचंदों से हम हारे हैं जिनने बाहरी आक्रांताओं को हमारे ही लोगों के खिलाफ भड़काया और मदद करी। आगे बढ़ते हैं साथियों। अगला है चौहान वंश की जानकारी देने वाले स्रोत कौन कौन से? सीधे प्रश्न आ सकता है तो सीधे आप लिखेंगे। एक तो चंद बरदाई की पृथ्वीराज रासो, जगनिक की पृथ्वीराज विजय और जयचंद की हमीर महाकाव्य, तीन पुस्तकें हैं जो चौहान वंश की आपको जानकारी देती हैं। अगला है विग्रह राज द्वितीय बीसलदेव। साथियों चौहान वंश का ही राजा था जिसके बारे में कहा जाता है कि इन्होंने तोमरों को विवश करा कि वो चौहानों की अधीनता स्वीकारें। और इनकी एक प्रसिद्ध रचना है हरि केली नाम का इनने नाटक लिखा जो ढाई दिन का झोपड़ा पर अंकित है। तो तीन बातें देखिए, वंश चौहान, युद्ध लड़ा इन्होंने तोमरों से और उन्हें अपनी अधीनता स्वीकार करवाई, और रचना इनकी थी हमीर सॉरी हरिकेली नाम का नाटक जो कि ढाई दिन के झोपड़े पे उत्कीर्ण है। अगला क्वेश्चन, राय पिथौरा। साथियों टिप्पणी करने को आता है, उपनाम कई बार आ जाते हैं, तो राय पिथौरा किसका उपनाम है? पृथ्वीराज चौहान को राय पिथौरा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजा धंग। साथियों अब दूसरे वंश पे हम कूद गए। राजा धंग प्रमुख राजा थे चंदेल वंश के, जिन्होंने विश्वनाथ, जिन्नाथ, वैद्यनाथ मंदिर बनवाए और इनकी राजधानी कालिंजर थी। अब इन सारी बातों को थ्री मार्कर में कैसे लिखेंगे? देखिए, वंश डैश चंदेल, ब्रैकेट में उसके वास्तविक संस्थापक, दूसरा राजधानी कालिंजर, तीसरा कार्य, इन्होंने खजुराहो में जिन्नाथ, विश्वनाथ, वैद्यनाथ मंदिर का निर्माण कराया। That's it. इस तरह से अरेंज कर दें। क्या किया मैंने? Points with heading, points with heading, अनावश्यक थ्योरी से आप बच गए। आगे बढ़ते हैं, परमार्दी देव। साथियों चंदेल वंश में ही जो अंतिम राजा था उसका नाम था परमार्दी देव। परमार्दी देव के दरबार में आला उदल थे और ये वही परमार्दी देव है जिसके खिलाफ पृथ्वीराज चौहान ने रात्रि अभियान किया था ग्यारह सौ बयासी में और इसे पराजित किया था। देखते हैं इसके बारे में। वंश चंदेल ब्रैकेट में अंतिम शासक, संघर्ष, इसके विरुद्ध चौहान ने रात्रि अभियान कर इसे पराजित किया। चाहो तो ब्रैकेट में लिख लेना ग्यारह सौ बयासी, इंप्रेशन पड़ेगा, ईयर दे दोगे तो। दरबारी, इसके दरबार में आला उदल जैसे योद्धा थे, इसकी सेना में थे। आगे बढ़ते हैं, चंदेल शासकों की राजधानियाँ। साथियों चंदेल शासक जो थे उनकी तीन राजधानियाँ थी। महोबा इनकी प्रशासनिक राजधानी थी, कालिंजर इनकी सैन्य राजधानी थी और खजुराहो इनकी धार्मिक राजधानी थी। कौन कौन सी थी और उनका स्वरूप क्या था दोनों बता दिया। राजा भोज पे आते हैं, मतलब परमार वंश पे आते हैं। राजा भोज की कई सारी पुस्तकें हैं, पूछी हैं तो सीधे आप सीक्वेंस में लिख देना साथियों। सरस्वती कंठाभरण, श्रृंगार प्रकाश, प्राकृत व्याकरण, युक्ति कल्पतरु, समरांग सूत्रधारा, शब्दानुशासन, ये सारी इनकी रचनाएँ हैं। राजा भोज के दरबारी विद्वान, राजा भोज के दरबार में ऐसा कहा जाता है, आईने अकबरी में मेंशन है कि पांच सौ से अधिक विद्वान थे। तो उन विद्वानों में दो तीन के खास के नाम बता देना, पांच सौ के तो बता नहीं सकते भाई साहब, तो सीधे लिख देना आईने अकबरी के अनुसार भोज के दरबार में पांच सौ विद्वान थे। उदाहरण है भास्कर भट्ट, दामोदर मिश्र और धनपाल। अब देखिए इधर का मजा देखिए, हमने ये भी मेंशन किया कि कहां से हमें जानकारी मिली, आईने अकबरी के अनुसार। मैं हिस्ट्री में आपसे बार बार क्या बोलता हूं, यदि आपको किसी चीज की डेट पता है तो डेट जरूर मेंशन करो। यदि आपको यह पता है कि फलानी चीज का स्रोत क्या है, ये चीज आपको पता किस चली, तो वो भी बताओ। तो आईने अकबरी से पता चला, ये सब बताते हो तो इंप्रेशन पड़ता है हिस्ट्री में भैया। आगे देखते हैं, राजा भोज के निर्माण कार्य, सीधे बता दो भोज जी ने क्या क्या बनवाया, कहां कहां बनवाया, कॉमा कर करके। देखिए चित्तौड़ में त्रिभुवन नारायण मंदिर, कॉमा, भोजपुर में शिव मंदिर, आप जानते हैं मध्य प्रदेश का सोमनाथ कहलाता है वो, सोमनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया। धार में भोजशाला विश्वविद्यालय बनवाया, बाद देवी सरस्वती जी की मूर्ति वहां पे लगवाई थी। इसके अलावा इन्होंने उज्जैन, धार, विदिशा, भोजपुर में कला केंद्र स्थापित करवाए थे। तो कहां मंदिर बनवाया, कहां क्या करवाया, सीधे प्रश्न आ सकता है साथियों। चित्तौड़ का त्रिभुवन मंदिर किसने बनवाया?
प्रश्न आया था mppsc prelims, आप विगत वर्षों का पेपर उठा के देखिए। तो राजा भोज के निर्माण कार्य जाए तो सभी काम आप कॉमा करके बता देंगे। अगला, परमार वंश से संबंधित साक्ष्य। देखिए वेराइटी समझिए, हर खास वंश से रिलेटेड प्रश्न बन जाता है कि इससे संबंधित साक्ष्य कहां से मिल रहे हैं। अभी मैंने दो तीन बता दिया आपको। उसी तरह परमार वंश का भी आ जाएगा। तो साथियों, पुरातात्विक या अभिलेखीय साक्ष्य की यदि मैं बात करूं तो नागपुर प्रशस्ति जो लक्ष्मण देव की है, उदयपुर प्रशस्ति जो उदयादित्य की है, बांसवाड़ा और बेटवा जो राजा भोज की है, और टरसोल जो सियक द्वितीय की है, ये सब तो हो गए अभिलेख। इसके अलावा साहित्यिक स्रोत हैं नव सहसांग चरित जो पद्मगुप्त की है, प्रबंध चिंतामणि जो मेरुतुंग की है, ये सब आपको बता देना है। अभिलेख भी बता दिए, ब्रैकेट में किसने रचा उसका नाम भी बताया, साथियों किताब भी बता दी, ब्रैकेट में कौन उसका रचनाकार ये भी बता दिया, पूरा काम हो गया, मजा आ जाएगा। आगे देखें सियक द्वितीय। साथियों परमार वंश का ही एक इंपॉर्टेंट राजा सियक द्वितीय भी था। इसके बारे में कहा जाता है कि ये वास्तविक संस्थापक था। इसके अलावा कहा जाता है कि भाई हूणों को इसने पराजित किया। नवसहस्रांग चरित में तो यह तक लिखा है कि हूणों की स्त्रियों को विधवा करने वाला, इतना मारा हूणों को कि उनकी सारी स्त्रियां विधवा हो गई। ये थे। इसके अलावा इन्होंने राष्ट्रकूटों से स्वयं को मुक्त किया, मतलब परमार वंश के पहले राजा जिन्होंने राष्ट्रकूटों से स्वयं को मुक्त कर दिया था। ये सारी बातें आप कैसे लिख सकते हैं थ्री मार्कर में? देखिए अब जरूरी नहीं कि हर पॉइंट्स में हेडिंग डालना हो, आप सीधे सीधे पॉइंट टू पॉइंट भी लिख सकते हैं। देखिए परमार वंश का पहला शासक जो राष्ट्रकूटों की अधीनता से मुक्त हुआ, दूसरा नवसहस्रांग चरित में से हूणों की स्त्रियों को विधवा करने वाला कहा गया, तीसरा ये वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। That's it. हमने ये भी बताया कि हूणों की स्त्रियों को विधवा करने वाला कहां कहा गया है इसको। दोस्तों इंपैक्ट पड़ता है, नंबर मिलते हैं। आगे देखते हैं तो देखिए हर वैरायटी के आप आंसर देख रहे हैं, आप नॉर्मल थ्योरी में भी देख रहे हैं, आप पॉइंट्स में भी देख रहे हैं, आप पॉइंट विद हेडिंग में भी देख रहे हैं। आगे देखते हैं वाक्पति मुंज, ये भी परमार वंश के शासक थे जिन्होंने चालुक्य नरेश तेलप द्वितीय को छह बार हराया, हालांकि सातवीं बार ये खुद भी हार गए थे। मुंज सागर झील बनवाई इन्होंने। आइए इनके बारे में देखते हैं। सियक द्वितीय का दत्तक पुत्र था, चालुक्य नरेश तेलप द्वितीय को छह बार हराया, सातवीं बार में खुद हरा गए और धार में मुंज सागर झील का निर्माण कराया। That's it. आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, गोपाल। व्यक्ति विशेष प्रश्न जाएगा, गोपाल कौन? तो भैया पाल वंश का संस्थापक, कहां पे? बंगाल में। देखते हैं इसके बारे में, बंगाल में पाल वंश का संस्थापक। दूसरा बौद्ध धर्म का अनुयायी था। और तीसरा पॉइंट, बंगाल में इसने ओदंतीपुरी में बिहार बनवाया। बिहार मतलब जहां पर बौद्ध भिक्षु निवास करते हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूं, जरूरी नहीं आप पॉइंट्स विद हेडिंग दो, नॉर्मल डॉट डॉट करके भी बातें लिख सकते हो अपनी, ठीक है, वेराइटी रहेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तरापति का स्वामी, तो साथियों धर्मपाल को कहा जाता है जो कि पाल वंश के हैं। और किसने कहा? कवि सोहड़न ने कहा। देखिए मैंने सब बता दिया, किसने कहा? कवि सोहड़न ने। किसे कहा? धर्मपाल को, जो पाल वंश का है। क्या कहा? उत्तरापति का स्वामी।
क्लियर? तो कोई भी किसी को कुछ कहता है तो आपको ये भी बताना है किसने कहा, दूसरा किसे कहा और क्यों कहा। आगे देखते हैं, बल्लाल सेन, साथियों सेन वंश का शासक है। क्या किया इन्होंने? कुलीनवाद नाम से एक आंदोलन चलाया। दूसरा, इनने दान सागर, अद्भुत सागर जैसे ग्रंथ लिखे। तीन बातें बता दी, सेन वंश का था, कुलीनवाद का आंदोलन चलाया और दान सागर, अद्भुत सागर जैसे ग्रंथ लिखे। पूरे तीन नंबर मिल जाएंगे। आगे बढ़ो, लक्ष्मण सेन सेम, ये भी सेन वंश का शासक, लक्ष्मणवती शहर बसाया, उसे राजधानी बनाया। अपने दरबार में इसने जयदेव, जो कि गीत गोविंद के लेखक हैं, घोई जो पवन दूत के लेखक हैं, और हलायुध, इन्हें संरक्षण दिया। तीनों बातें बता दी, किस वंश का है, कौन सा नगर बसाया और किस किस को संरक्षण दिया। आगे बढ़ो। आप एक चीज देखते हो, मैं यदि व्यक्ति का नाम लिखता हूं तो ब्रैकेट में उसकी रचना का नाम भी लिख देता हूं, कोई किसी रचना का नाम लिखता हूं तो उसका रचनाकार कौन है उसका नाम ब्रैकेट में लिख देता हूं। ये जो ब्रैकेट में लिखना है ना, ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन डिलीवर करना है, इसमें नंबर मिलते हैं, क्योंकि हमने सेंटेंस फॉर्मेशन तो नहीं किया, हमने ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन उसको दे दी। अगला देखिए कारकूट वंश। साथियों 800 से 1200 ईस्वी के बीच में कश्मीर में कुल तीन राजवंशों ने शासन किया, कारकूट, उत्पल और लोहार, ये आप सभी जानते हैं। तो उन्हीं में कारकूट पहला वंश था उस 800 से 1200 ईस्वी के दौरान। क्लियर? तो अब ये कारकूट वंश के बारे में क्या है, इसका राजा बता दो, किस क्षेत्र में था ये बता दो, और किस टाइम पीरियड में था ये बता दो। देखो क्षेत्र कश्मीर, संस्थापक दुर्लभ बर्मन, और टाइम क्या था, 7वीं शताब्दी। गेम इज ओवर। आगे बढ़ो, महमूद गजनी का एकमात्र असफल अभियान। भैया आप सभी जानते हैं महमूद गजनी ने भारत पे कुल 17 आक्रमण किए और उन 17 में एक आक्रमण ऐसा था जो असफल हो गया था। किसके विरुद्ध था देखिएगा, लोहार वंश का एक राजा था, नाम था संग्राम शाह। उसके काल में ग्यारह, एक हजार ग्यारह में उसने जो कश्मीर पे आक्रमण किया था वो असफल हुआ था। कश्मीर पे किया था, 1011 में किया था, संग्राम शाह के खिलाफ किया था जो कि लोहार वंश का था। जैसे मैंने बताया कारकूट, उत्पल, लोहार, ये तीन वंश थे 800 से 1200 ईस्वी के बीच में कश्मीर में। अगला देखिए, कश्मीर का नीरो किसे कहते हैं? वही लोहार वंश जो था, कारकूट, उत्पल, लोहार, तीसरे नंबर का जो लोहार वंश था उसका एक राजा था हर्ष, उसे उसकी क्रूरता के कारण कश्मीर का नीरो कहा जाता था। आप देखिए मैं राजा के साथ साथ वंश जरूर मेंशन कर रहा हूं, इंपैक्ट पड़ता है। आगे बढ़ो, सिंह विष्णु। अब देखिए साउथ के कुछ राजाओं पे आ जाओ। सिंह विष्णु कौन? तो पहले तो हम बताएंगे पल्लव वंश का संस्थापक। देखो ब्रैकेट में टाइम पीरियड भी बता दिया मैंने, क्या बोला, डेट टाइम पता हो तो ब्रैकेट में बता दिया करो, इंपैक्ट पड़ता है। किसी भी राजा का पूछना है तो राजधानी बता दो, कांची इसकी राजधानी थी। वैष्णव धर्म का अनुयायी था। किरातार्जुनीयम के जो लेखक है भारवी, वो इसके दरबार में थे। चार बातें बता दी, आगे बढ़ो। नरसिंह वर्मन फर्स्ट, सेम वंश पल्लव, उपाधि क्या थी, बाता पिकोंडा महामल्ल। निर्माण क्या किया इन्होंने, महाबलीपुरम का एकाश मंदिर बनवाया जो रथ मंदिर है। एकाश मंदिर मतलब जो एक ही चट्टान के पत्थर से बना हो।
विदेशी आगमन, इसके काल में चीनी यात्री ह्वेनसांग और कांची आया था। तो आप देखिए सब बता दिया। किसी भी राजा में यही तो करना है ना, हर बार मैं क्या बोलता हूं, वंश बताओ, राजधानी बताओ, काम बताओ, दैट्स इट. आगे बढ़ते हैं, नरसिंह वर्मन द्वितीय सेम, वंश क्या है, पल्लव, उपाधि क्या है, राजा सिंह आगमप्रिय। निर्माण क्या किया, कांची में कैलाशनाथ मंदिर बनवाया भैया इन्होंने। इसके अलावा महाबलीपुरम में शोर मंदिर बनवाया। संरक्षण किस किस को दिया, दस कुमार चरित का जो लेखक है दंडी, उसको संरक्षण दिए। देखिए कितने सारी बातें बता दी, और क्यों बता पा रहा हूं, क्योंकि points with heading, points with heading. देखिए हेडिंग दे दी वंश, डैश करके पल्लव, हेडिंग दे दी संरक्षण, डैश करके सीधे नाम, ठीक, ज्यादा इंफॉर्मेशन दे पाते हैं। अब बार बार चर्चा हो रही है महाबलीपुरम का एकाश मंदिर, महाबलीपुरम का एकाश मंदिर तो क्या है देख लो। महाबलीपुरम का एकाश मंदिर निर्माण करवाया पल्लव शासक नरसिंह वर्मन फर्स्ट ने। ये एक तरह का रथ मंदिर, मतलब प्रकृति क्या है रथ मंदिर, और इसमें विशेष ये है कि इसमें कुल सात मंदिर हैं, जिनमें सबसे छोटा द्रौपदी रथ मंदिर है। आगे देखो, राज सिद्धेश्वर मंदिर की अभी बात हुई, क्या है भैया, इसका निर्माण कराया पल्लव वंश के राजा नरसिंह वर्मन टू ने, स्थान है कांची। इसका दूसरा नाम है कैलाशनाथ मंदिर भी कहते हैं इसको। विशेष क्या है इसमें, द्रविड़ स्थापत्य कला की शुरुआत इसी मंदिर से हुई। चार फैक्ट बता दिए। आगे बढ़ो, विजयालय, फिर एक व्यक्ति आ गया, कौन है भैया, चोल वंश का संस्थापक। अब राजा है तो राजधानी भी होगी, राजधानी तंजावुर, उपाधि भी होगी नरकेसरी, निर्माण भी करवाया होगा निशुंभ सुदिनी मंदिर का निर्माण, दैट्स इट, निशुंभ सुदिनी देवी का मंदिर, दैट्स इट. आगे बढ़ते हैं, राजा राज प्रथम, फिर वही राजा। देखिए राजा राजा खूब आएंगे, क्योंकि ये जो टॉपिक है ना, ये टॉपिक ही ऐसा है, व्यक्ति पे, स्थान पे, वंश पे खूब क्वेश्चन बनेंगे। पैटर्न सबका सेम रखना, पैटर्न सेम है साथियों, याद रखिए। फिर वही राजा राज प्रथम, वंश चोल, राजधानी है पोलन्नरुवा। अभियान क्या किया इसने, श्रीलंका पर अटैक करने वाला पहला चोल वंश का शासक था जी। निर्माण काम क्या किया इसने, तंजोर में राजराजेश्वर का शिव मंदिर बनवाया। सारी बातें हो गई। अगला राजेंद्र प्रथम, चोल वंश का सर्वाधिक विस्तार इसने किया। बंगाल के शासक महिपाल को हराया और गंगे कोड चोल की उपाधि धारित करी। चोल गंगम नाम का एक तालाब बनवाया। सब में तो वही कर रहे हैं। वंश क्या है, राजधानी क्या है, कार्य क्या किया। तक्कोलम का युद्ध क्या है भैया, देखो राष्ट्रकूट शासक जो था कृष्ण तृतीय और चोल, इनके बीच 949 में हुआ था। इसमें चोल पराजित हो गए थे और चोलों का जो पूरा उत्तरी क्षेत्र था वो राष्ट्रकूट साम्राज्य में मिल गया था। इस पूरे युद्ध का नाम है तक्कोलम युद्ध। हमने डेट भी बता दी कब हुआ, किस किस के बीच हुआ और परिणाम भी बता दिया। सारी बातें बता रहे हैं भैया। वेल्लन बगाई क्या है साथियों, जो चोल प्रशासन था, चोल काल, उसमें जो गैर ब्राह्मण किसान होते थे, किसी जमीन का कोई मालिक जो है वो गैर ब्राह्मण है, तो उसे कहा जाता था बेल्लन बगाई।
चतुर्वेदी मंगलम, ये क्या है? चोल काल में ही ब्राह्मणों को जब कोई कर मुक्त भूमि दी जाती थी जिस पर उसे टैक्स नहीं लिया जाता था, उसे बोलते थे चतुर्वेदी मंगलम। पल्ली चंदम क्या है? साथियों, चोल वंश में जो जैन संस्थाओं को भूमि दान दी जाती थी उसे पल्ली चंदम कहते थे। अगला नाटूर, साथियों चोल काल में ही जो नाडु है उसकी स्थानीय सभा को नाटूर कहते थे। स्थानीय सभा मतलब मोहल्लाई, जो स्थानीय श्मशान है उसे नाटूर कहते थे। उर क्या है? चोल काल में ही जो आम जनता या आम लोगों की जो समिति होती थी जिसका काम होता था कल्याणकारी और निर्माणकारी कार्य करना, वो उसे उर कहते थे। कन्नड़ साहित्य का त्रिरत्न किसे कहा जाता है? त्रिरत्न मतलब तीन होंगे, तो पंप, पोन्न और रन। पंप, पोन्न, रन, इन तीनों को मिला के कहा जाता है कन्नड़ साहित्य का त्रिरत्न। उसी तरह तमिल साहित्य का त्रिरत्न किसे कहते हैं? तो साथियों कंबन, ओटकुट्टन और पुगलेंदी, इन तीनों को तमिल साहित्य का त्रिरत्न कहते हैं। सीधे क्वेश्चन आ सकता है। अगला है एलोरा, स्थान विशेष। स्थान विशेष में हम थ्री मार्कर पहले कई देख चुके हैं, आ सकता है एग्जाम में, देखिएगा प्रेजेंट कैसे किया, पॉइंट्स विद हेडिंग। जब आपके पास ज्यादा थ्योरी हो, ज्यादा कंटेंट हो बताने का, तो पॉइंट्स विद हेडिंग कर दिया करो। निर्माण किसने क्या है? गुहा मंदिर है जिसका निर्माण राष्ट्रकूटों के समय हुआ। सर्वप्रथम उल्लेख, इसका उल्लेख किसने किया? फ्रांसीसी यात्री थिवेनेट ने किया। विशेषता क्या है? यहां कुल 34 गुफाएं हैं, 34, 1 से 12 बौद्ध, 13 से 29 हिंदू और 30 से 34 जैनों से संबंधित है। सब बता दिया। आगे बढ़ो। अमोघ वर्ष व्यक्ति है तो ऑब्वियसली वंश बताना पड़ेगा, राष्ट्रकूट वंश जो कि जैन धर्म को मानने वाला था। कला, कुछ किया इसने कला के क्षेत्र में, क्या किया? कविराज मार्ग की रचना करी। इसके अलावा अपने दरबार में जिनसेन और सक्तायन को संरक्षण दिया। विशेष क्या था? इसने तुंगभद्रा नदी में जल समाधि ले ली थी। क्लियर? पुलकेशिन द्वितीय, फिर वही बात, वंश बताओ, वंश क्या है? वातापी का चालुक्य। स्रोत, इसकी जानकारी कहां से मिलती है? एहोल अभिलेख से मिलती है। अजंता की गुफा चित्र में भी एक राजा का चित्र बना है जो दूत मंडल का स्वागत कर रहा है, वो राजा यही है। अजंता की गुफा में फारसी दूत मंडल का स्वागत। कार्य क्या किया इसने? इसने मेगुती मंदिर का निर्माण कराया और राजा हर्षवर्धन को हराया था। ये दो काम थे। अगला एहोल अभिलेख, अब उसमें से कुछ खास है तो उस पर भी थ्री मार्कर बन जाएगा। तो सीधी बात, संबंध किससे है? राजा पुलकेशिन द्वितीय से। अब भी देखा, इसका लेखक कौन था? रवि कीर्ति, बहुत इंपॉर्टेंट है। एहोल अभिलेख का संबंध रवि कीर्ति से है। आगे बढ़ते हैं साथियों, सोमनाथ के मंदिर पर आक्रमण आप सभी जानते हैं महमूद गजनवी ने किया था 1025 में। अब देखिए उससे संबंधित कितनी बातें लिखी। आक्रांता कौन था? महमूद गजनवी। वर्ष था 1025 और उस समय का राजा था भीम प्रथम अनहिलवाड़ा। अगला अनिलवाड़ा क्षेत्र का शासक था, है ना, गुजरात का जो सोलंकी वंश। होयसल वंश, वंशों के बारे में फिर वही बात, क्षेत्र बताओ, राजधानी बताओ, प्रमुख राजा बता दो। संस्थापक कौन था? विष्णुवर्धन। राजधानी थी द्वार समुद्र। अंतिम शासक था वीरबल्लाल तृतीय। That's it. अगला कदम्ब वंश, सेम, संस्थापक मयूर शर्मन, राजधानी बनवासी। आगे बढ़ो। गंग वंश, संस्थापक वज्रहस्त पंचम, राजधानी, प्रारंभिक राजधानी थी कुबलाल और बाद में हो गई थी तलकाड। प्रमुख शासक थे माधव प्रथम। अगला बर्मन वंश, सेम पैटर्न में क्या खूब सारे वंश, थ्री मार्कर बनता है इस सेक्शन में से। उदय चौथी शताब्दी में हुआ था कामरूप, कामरूप मीन्स असम, तो बर्मन वंश कहाँ का है? असम का है कामरूप, ठीक। संस्थापक थे पुष्यवर्मन और राजधानी थी प्राग ज्योतिष। सब में ही बताना है साथियों, बिल्कुल याद कर लेना, पूरे थ्री मार्कर पक्के हो जाएंगे, एक भी वंश नहीं छोड़ा है मैंने इस पूरे टाइम पीरियड का, सारे इंपॉर्टेंट ले लिए, इसके बाहर कुछ नहीं जाएगा ऐसा मुझे लगता है, ये कर लेना काफी। आगे देखो, कलचुरी चेदी राजवंश, सेम, संस्थापक कोक्कल, राजधानी त्रिपुरी, प्रमुख शासक थे कर्णदेव। इसके अलावा अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था राजशेखर इनके दरबार में थे, राजशेखर दो लोगों के दरबार में थे, एक तो कलचुरी और एक गुर्जर प्रतिहार। सिसोदिया वंश सेम, क्षेत्र था मेवाड़, राजधानी थी चित्तौड़, प्रमुख राजा थे राणा कुंभा, जिन्होंने विजय स्तंभ बनवाया था चित्तौड़ में। विशेष यह है कि ये स्वयं को सूर्यवंशी मानते थे। कौन? सिसोदिया वंश के लोग। अगला आओ, भारत पर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण। जी हां, पहला सफल मुस्लिम आक्रमण कब हुआ आप सभी जानते हैं, सात सौ बारह ईस्वी में हुआ था, मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। दाहिर से युद्ध लड़ा था, रावर का युद्ध लड़ा था। देखिए, भारत में पहला मुस्लिम आक्रमण अरबों के नेतृत्व में हुआ, ठीक। सिंध के दाहिर के विरुद्ध कासिम ने आक्रमण कर रावर के युद्ध में बीस जून सात सौ बारह में उसे पराजित किया। देखो सब बता दिया मैंने, किसने किया, कब किया, किस क्षेत्र में किया, किस वर्ष किया और युद्ध का नाम क्या था, रावर का युद्ध था। साथियों क्या बोला मैंने, अरबों ने किया, सिंध के राजा दाहिर के विरुद्ध किया, कासिम ने हराया, रावर के युद्ध में हराया, बीस जून सात सौ बारह में हराया। आगे देखो रावर का युद्ध, अब रावर का युद्ध जाएगा पलट के, तो क्या लिखोगे, तिथि थी बीस जून सात सौ बारह, गुट से दो, चाच का पुत्र दाहिर और मोहम्मद बिन कासिम। परिणाम क्या हुआ, दाहिर पराजित हुआ और यही पहला सफल मुस्लिम आक्रमण बना। आगे बढ़ते हैं साथियों, अरब वासियों के आक्रमण का मुख्य उद्देश्य, अरबी लोग आए क्यों थे भारत, दो उद्देश्य थे, धन लूटना और इस्लाम धर्म का प्रचार करना। ये दो बता देना, ऐसे हम इलेवन मार्कर में पढ़ते तो बहुत बड़ा पढ़ते हैं, बट फिलहाल ये दो बताएंगे आप थ्री मार्कर के हिसाब से। अरबी आक्रमण का प्रभाव क्या रहा भारत पर साथियों, पहला तो इन्होंने कुछ चीजों का प्रचलन किया। क्या किया, हिंदुओं पर एक जजिया नाम का कर लगाया। क्या होता है जजिया कर, आगे देखेंगे। दिरहर नाम के अरबी सिक्के चलवाए, ऊंट का पालन शुरू किया और खजूर की खेती, ये सारा प्रचलित करवाया, मतलब पहली बार। दूसरा अनुवाद, कई भारतीय ग्रंथों का अरबी में अनुवाद हुआ। उदाहरण भी लिखा है ब्रह्मगुप्त के ग्रंथ। साथ ही सब तो बता दे रहा है, बता दे रहा हूं मैं।
मजा आ रहा है हेडिंग में। प्रचलन लिख दो, सारे वो काम लिख दो जो पहली बार हुए। अनुवाद में जिन चीजों का अनुवाद हुआ वो लिख दो, आंसर आसान हो जाता है। आगे देखो, दिरहर क्या है? अरबी सिक्का, अभी हमने पीछे देखा। अगला जजिया कर क्या होता है? देखो भैया, मुसलमान लोग आए, उन्होंने आके हिंदुओं से कहा कि या तो तुम कन्वर्ट होकर मुस्लिम हो जाओ, नहीं तो तुम्हें यदि हमसे सुरक्षा चाहिए तो तुम अपनी सुरक्षा के लिए एक टैक्स दो। देखो जरा क्या है मामला, तात्पर्य क्या है? मुस्लिम शासकों द्वारा गैर मुस्लिमों पर, मेंशन करना, गैर मुस्लिमों पर लगा सुरक्षार्थ कर। जरूर बताइएगा कौन सा वाला करता, सुरक्षार्थ कर मतलब सुरक्षा के लिए दिया जाने वाला कर। गैर प्रभावित, ये टैक्स किस पे नहीं लिया जाता था? बच्चों से, महिलाओं से, बुजुर्ग से, अपंग से, इनसे नहीं लिया जाता था, ये गैर प्रभावित थे इससे। संबद्ध शासक, जजिया से संबंधित अलग अलग काम किए कुछ प्रमुख राजाओं ने, तीन का मैं बता देता हूं। मोहम्मद बिन कासिम, ब्रैकेट में लिखा है लागू, इसने लागू किया था सबसे पहले। मोहम्मद शाह रंगीला समाप्त, अंतिम रूप से समाप्त किया, इसके बाद कभी किसी ने नहीं लगाया। कॉमा फिरोज शाह तुगलक, इसने ब्राह्मणों पर भी लगाया, नहीं तो नॉर्मल ब्राह्मणों पर भी नहीं लगता था, ब्राह्मण भी इससे गैर प्रभावित थे। पर पहला राजा जिसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया फिरोज शाह तुगलक। तो ये तीन राजाओं के नाम याद रखना। मोहम्मद बिन कासिम ने लागू किया, मोहम्मद शाह रंगीला ने अंतिम रूप से समाप्त किया, ये दोबारा फिर कभी नहीं लगा भारत में। इसके बाद फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों पर भी लगाया। नहीं तो साथियों क्या होता था, एक राजा जजिया समाप्त कर देता था, उसके बाद वाला फिर चालू कर देता था, फिर कोई समाप्त कर देता था, फिर कोई चालू कर देता था। पर मोहम्मद शाह रंगीला ने जब इसे समाप्त किया तो उसके बाद किसी ने नहीं लगाया। आगे देखिए, बुत शिकन। साथियों बुत शिकन का मतलब होता है मूर्ति तोड़ने वाला। किसे कहा जाता था? महमूद गजनवी को। That's it. आगे आइए, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण, पहला पॉइंट का हुआ वर्ष 1025। शासन किसका था? सोलंकी वंशी चालुक्य नरेश भीम फर्स्ट। विशेष क्या है? धन संपदा की दृष्टि से सबसे सफल आक्रमण था महमूद गजनवी का। अगला देखो, गजनवी ने किन किन विद्वानों को संरक्षण दिया, वो अपने साथ कौन कौन से विद्वानों को लाया था। सीधे देखो नाम और ब्रैकेट में उनकी रचना। फिरदौसी शाहनामा, अलबरूनी जिसकी किताब उल हिंद रचना थी, उतबी किताब उल यामिनी, बेहाकी तारीख सुबुक्तगीन, निजामुल मुल्क ब्रैकेट में सियासत नामा, ये सारे लोग और उनकी रचना है। अगला, मोहम्मद गोरी का पहला आक्रमण साथियों 1075 में पंजाब के करमातियों के विरुद्ध उसने आक्रमण किया था और मुल्तान क्षेत्र को जीता था। तो पहला आक्रमण जरूर पता होना चाहिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है। काशहद का युद्ध क्या था साथियों? मोहम्मद गोरी जब भारत आया तो 1078 में जब वो गुजरात क्षेत्र की ओर आगे जा रहा था तो आबू पर्वत के निकट काशहद का युद्ध हुआ उसका। किससे? भीम द्वितीय से, जहां गोरी पराजित हुआ। क्लियर? और ये गोरी की भारत में पहली पराजय थी। अगला आइए, बख्तियार खिलजी। मोहम्मद गोरी जो था ना, उसका प्रमुख सेनापति था बख्तियार खिलजी। देखिएगा परिचय क्या है, गोरी का सेनानायक। इसने कई अभियान किए, कौन कौन से करे? 1202 में इसने बिहार के नालंदा को जलाया था इस आदमी ने।
इसके अलावा विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी नष्ट किया था और बंगाल जीत के दिया था किसको? गौरी को। ऐसा कहा जाता है गौरी की बंगाल बिहार की विजय का श्रेय इसी को दिया जाता है। और आग, अगला दोस्तों दिल्ली वाला, क्या था दिल्ली वाला? भैया जारी करता था मोहम्मद गोरी, अवसर था कन्नौज विजय, और विशेष ये कि एक सिक्का था जिस पर लक्ष्मी का अंकन था। That's it. Delhi वाला क्या था? एक सिक्का था जिसमें लक्ष्मी जी का अंकन था। किसने जारी किया? मोहम्मद गोरी ने। कब किया? कन्नौज विजय के बाद। राजतरंगिणी, साथियों आप जानते हैं किताब है राजतरंगिणी कल्हड़ की, जो कि कश्मीर का इतिहास बताने वाली पहली पुस्तक मानी जाती है। देखिए क्या लिखा है मैंने, कल्हड़ की राजतरंगिणी कश्मीर का वर्ष एक हजार उनचास तक का इतिहास बताती है। पता होना चाहिए, एक हजार उनचास के बाद का नहीं बताती है। और जो कल्हड़ थे इसके लेखक, वो लोहार वंशी शासक हर्ष के दरबार में थे, ठीक। और राजतरंगिणी में राजा जयसिंह को कश्मीर का अंतिम शासक बताया है। तो आप देखिए मैंने तीन पॉइंट में तीन बातें बता दी। राजतरंगिणी किसकी है और कब तक का इतिहास बताती है। दूसरा, इसके रचनाकार को किसने संरक्षण दिया, तो लोहार वंशी शासक हर्ष ने। और तीसरा, इसमें किस चीज का वर्णन है, कश्मीर के अंतिम शासक का वर्णन है जो राजा जयसिंह था, इसके अकॉर्डिंग। और आखिरी क्वेश्चन साथियों, चचनामा, ये भी किताब है, सीधे देखिए मैंने कैसे तोड़ा है। पहली हेडिंग लेखक, एक फारसी ग्रंथ है जिसके लेखक है अली कूफी, इसका शाब्दिक अर्थ है चच की कहानी, चचनामा। वर्णन, तीसरी हेडिंग, सिंध पर अरब विजय की विस्तृत जानकारी देता है। और चौथा अनुवाद, साथियों इसके कुछ भाग का अंग्रेजी अनुवाद किया इलियट और डॉसन ने, जबकि इसका पूरा अनुवाद किया मिर्जा कालिफ ने। That's it. तो साथियों किसी पुस्तक से रिलेटेड हमने सब बता दिया, किसने रची, कब रची, किससे संबंधित है और इसका अनुवाद किसने किया। यह था आज का सेशन राजपूत काल से संबंधित। कुल बहत्तर क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया, बहुत स्पीड में मैंने कराया। आज मैंने ज्यादा स्टोरी, ज्यादा कहानी नहीं सुनाई, क्योंकि उद्देश्य आप तक ज्यादा से ज्यादा थ्री मार्कर पहुंचाना, उसका प्रेजेंटेशन पहुंचाना। और इस बार कई बार कई क्वेश्चन में ऐसा प्रेजेंटेशन था जिसके बारे में पहले बता चुका हूं, अतः दोबारा बताकर रिपीटेशन को बढ़ावा मैंने नहीं दिया। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।